नमस्कार, मैं Arpit Suman, assistant professor, Mahila college Chaibasa. आज मैं आप सबों को बीएड कोर्स में मेथड पेपर यानी pedagogy of physical science के बारे में बताऊंगी। यह आपके ऑनर्स पेपर यानी प्रतिष्ठा के विषय से संबंध रखता है। फिजिक्स और केमिस्ट्री ऑनर्स वाले इस विषय में शामिल होते हैं। method पेपर यानी pedagogy of physical science में आप यह पढ़ोगे कि साइंस क्या है, साइंस का nature यानी प्रकृति एवं क्षेत्र यानी स्कोप क्या है, विज्ञान शिक्षण के लक्ष्य और उद्देश्य क्या हैं, विज्ञान शिक्षण के लिए टीचिंग मेथड्स कौन से हैं, टीचिंग स्किल्स कौन से हैं, एक विज्ञान शिक्षक में कौन-कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए, विज्ञान शिक्षण पढ़ाने के लिए कौन-कौन से टीचिंग लर्निंग मटेरियल यानी कि शिक्षण सामग्री का प्रयोग करना होता है, इत्यादि। तो आज हम शुरुआत करेंगे nature and scope of science से, यानी कि ये पहला लेक्चर वीडियो है जो है nature and scope of science, जिसे आज हम लोग पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं आज के टॉपिक को। विज्ञान यानी साइंस। दैनिक जीवन में विज्ञान का बहुत महत्व है। चलते फिरते, सोते जागते, खेलते कूदते, खाते पीते, हर क्रिया में विज्ञान है। प्रत्येक घटना में विज्ञान है, प्रत्येक जगह में विज्ञान है। तो आइए देखते हैं कि विज्ञान है क्या। विज्ञान, विज्ञान शब्द वी जोड़ ज्ञान से बना है, यानी कि विज्ञान का यदि हम संधि विच्छेद करेंगे तो हम देखेंगे वी जोड़ ज्ञान, जिसका अर्थ विशिष्ट ज्ञान से है, यानी कि विशेष ज्ञान। वी का अर्थ है विशिष्ट या विशेष ज्ञान मतलब नॉलेज। तो इस तरह से विज्ञान का मतलब होता है विशिष्ट ज्ञान। वास्तव में प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन करना तथा उनमें आपस में संबंध ज्ञात करना विज्ञान कहलाता है। यानी प्रकृति में जो भी घटना घटती है उसका अध्ययन करना और उनमें आपस में संबंध ज्ञात करना ही विज्ञान कहलाता है। विज्ञान अंग्रेजी भाषा के साइंस शब्द का पर्यायवाची है। हम सब ये जानते हैं कि विज्ञान अंग्रेजी भाषा के साइंस शब्द का पर्यायवाची है। साइंस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के साइंसिया शब्द तथा लैटिन क्रिया स्केरे से हुई है। यहाँ पे ये बहुत महत्वपूर्ण है, आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में भी आता है कि साइंस शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है। तो साइंस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के साइंसिया शब्द तथा लैटिन क्रिया स्कैरे से हुई है। यहाँ पर साइंसिया शब्द का अर्थ नॉलेज तथा स्कैरे शब्द का अर्थ टू नो यानी जानना है। यानी कि यहाँ यह स्पष्ट है कि ज्ञान का दूसरा नाम ही विज्ञान है, यानी कि science is other word for knowledge. तो यहाँ पर यह स्पष्ट होता है विज्ञान यानी कि जानना, टू नो।
ज्ञान का दूसरा नाम ही विज्ञान है। तो इस तरह से हमने देखा विज्ञान यानी कि विशेष ज्ञान, टू नो यानी कि ज्ञान का दूसरा नाम ही विज्ञान है। विज्ञान को लेकर अनेक वैज्ञानिकों ने अपनी अपनी परिभाषाएँ प्रस्तुत की है और उन सारे परिभाषाओं को यहाँ पर एक स्लाइड में लेकर आना मेरे लिए थोड़ा सा कठिन लगा, तो मैंने एक निष्कर्ष के रूप में यहाँ पर प्रस्तुत किया है विभिन्न परिभाषाओं के आधार पर विज्ञान क्या है। विज्ञान का ज्ञान क्रमबद्ध, संगठित तथा सुव्यवस्थित होता है, यानी विज्ञान का ज्ञान सिस्टमेटिक, ऑर्गेनाइज्ड और वेल अरेंज्ड होता है। विज्ञान में तथ्यों और संबंधों का अध्ययन किया जाता है, यानी कि विज्ञान विषय ऐसा है जिसमें फैक्ट और फैक्ट क्यों हो रहे हैं उनके बीच का जो संबंध है उसका अध्ययन किया जा रहा है। विज्ञान तार्किक विचारों एवं घटनाओं का माध्यम है, यानी जो भी घटना घटती है उसके प्रति जो अपने तर्क प्रस्तुत करते हैं, अपने तार्किक विचार प्रस्तुत करते हैं, वह विज्ञान है। विज्ञान के अध्ययन से मस्तिष्क में तर्क एवं विश्लेषण करने की आदत विकसित होती है, यानी कि विज्ञान को स्टडी करने के कारण से मस्तिष्क में लॉजिकल थिंकिंग यानी तर्क एवं विश्लेषण यानी एनालिसिस करने की आदत विकसित होती है। क्यों विकसित होती है? क्योंकि ये क्रमबद्ध, संगठित और सुव्यवस्थित होता है, एक सिस्टमेटिक वे में चलता है, स्टेप बाय स्टेप चलता है, जैसे step one, step two, step three, step four, step five. कभी भी विज्ञान में स्टेप वन के बाद डायरेक्टली स्टेप फाइव में हम नहीं जा सकते, हमें फॉलो करना पड़ेगा, यानी क्रमबद्ध होता है, जिससे तर्क और विश्लेषण की क्षमता बढ़ बढ़ जाती है। अब हम देखेंगे Nature of science यानी विज्ञान की प्रकृति। जिस तरह से प्रत्येक व्यक्ति का अपना Nature होता है, उसकी अपनी प्रकृति होती है, उस तरह से ही विज्ञान की भी अपनी प्रकृति है, अपना Nature है। तो आइए देखते हैं कि विज्ञान की प्रकृति कैसी है। सबसे पहले है विज्ञान संज्ञा कम क्रिया अधिक है। आप सभी जानते हैं संज्ञा यानी कि नाउन। संज्ञा किसे कहते हैं? किसी का नाम, स्थान का नाम इत्यादि को हम संज्ञा कहते हैं। और क्रिया यानी कि जो कार्य होता है उसे क्रिया कहते हैं। तो कहने का मतलब यहाँ पर है कि मनुष्य जो भी क्रिया करता है, कार्य करता है, वह विज्ञान है। जैसे चलना, फिरना, उठना, बैठना, दौड़ना इत्यादि, जिसे हम इस तरह से समझ सकते हैं। यदि हम बोल रहे हैं तो ये जो बोलने की क्रिया हो रही है उसमें विज्ञान है कि किस तरह से हम बोल पा रहे हैं। यदि हम सुन रहे हैं तो किसी की आवाज़ हमें कैसे सुनाई दे रही है, क्यों सुनाई दे रही है, ये भी विज्ञान है। अतः विज्ञान संज्ञा कम क्रिया अधिक है। फिर है विज्ञान वह है जो वैज्ञानिक करते हैं और वैज्ञानिक क्या करते हैं यह वैज्ञानिक विधि का अनुसरण है। हमने शुरू में ही यह देखा था कि विज्ञान सिस्टमेटिक, ऑर्गेनाइज्ड, वेल अरेंज्ड ज्ञान है, नॉलेज है। तो वैज्ञानिक जो कार्य करते हैं वह विज्ञान है। हम ये जानते हैं कि वैज्ञानिक जब कोई कार्य करते हैं तो स्टेप बाय स्टेप करते हैं, सिस्टमेटिक तरीके से करते हैं। Step one, then step two, step three, step four. कभी भी स्टेप वन के बाद स्टेप फोर पे वो नहीं जाते हैं, यानी कि ये एकदम से सिस्टमेटिक होता है। और वैज्ञानिक क्या कार्य करते हैं और जिस विधि से कार्य करते हैं, यानी वैज्ञानिक विधि से कार्य करते हैं, वह ही विज्ञान है। फिर है, विज्ञान पूरी तरह वस्तुनिष्ठ है, यानी कि science is purely objective in nature, यानी कि ऑब्जेक्टिव यानी सही का मतलब सही और गलत का मतलब गलत, कभी भी गलत को सही नहीं कहा जा सकता है, यानी कि विज्ञान पूरी तरह वस्तुनिष्ठ यानी ऑब्जेक्टिव है। फिर आता है विज्ञान की अपनी भाषा है। भाषा का मतलब है कि वैज्ञानिक पद यानी टर्म्स, कॉन्सेप्ट्स, फॉर्मूले, theories, principle, sign and symbols, ये सब जो टर्म है विज्ञान के, इसको ही कहा गया है कि विज्ञान की अपनी भाषा है। फिर है विज्ञान का ज्ञान का आधार हमारी ज्ञानेंद्रियाँ हैं। आप सब जानते हो ज्ञानेंद्रियों के द्वारा ही मनुष्य को ज्ञान की प्राप्ति होती है, सेंस ऑर्गन्स के थ्रू ही नॉलेज मिलता है। तो विज्ञान के ज्ञान का आधार भी हमारी ज्ञानेंद्रियाँ ही हैं। फिर है विज्ञान का ज्ञान का आधार निश्चित होता है जिससे उस पर विश्वास किया जा सकता है, यानी विज्ञान के द्वारा जो ज्ञान की प्राप्ति होती है वह निश्चित होता है क्योंकि वो प्रूव्ड होता है और इसी वजह से उस पर विश्वास किया जा सकता है। फिर है विज्ञान का ज्ञान सुव्यवस्थित, क्रमबद्ध, तार्किक तथा अधिक स्पष्ट होता है। ये हम शुरू से पढ़ रहे हैं कि सिस्टमेटिक है, ऑर्गेनाइज्ड है, वेल अरेंज्ड है, तार्किक यानी कि लॉजिकल है, अधिक स्पष्ट एकदम क्लियर है, ये हम शुरू से ही पढ़ रहे हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि विज्ञान का ज्ञान सुव्यवस्थित, क्रमबद्ध, तार्किक तथा अधिक स्पष्ट होता है। फिर है विज्ञान के विभिन्न नियमों, सिद्धांतों, सूत्रों आदि में संदेह की संभावना नहीं होती है। जो भी सिद्धांत है, सूत्र है, नियम है, इस पे कभी भी संदेह नहीं किया जाता है क्योंकि ये प्रूव्ड होती है और प्रूव्ड ज्ञान हमेशा स्पष्ट होता है। विज्ञान की प्रकृति में आगे है, इसके अध्ययन से आगमन यानी इंडक्टिव, निगमन यानी डिडक्टिव, सामान्यीकरण यानी जनरलाइजेशन तथा अवलोकन यानी ऑब्जर्वेशन की योग्यता विकसित होती है। आगमन यानी इंडक्टिव, जिसे हम कहते हैं उदाहरण से नियम की ओर, डिडक्टिव यानी कि नियम से उदाहरण की ओर, सामान्यीकरण आप सब जानते हो कि जनरलाइज करना, और अवलोकन जो है ऑब्जर्वेशन करना। तो ये सारी योग्यताएँ जो है छात्र में वो विकसित होती है। इसके बाद है इसके अध्ययन से बालकों में आत्मविश्वास यानी सेल्फ कॉन्फिडेंस, अनुशासन यानी डिसिप्लिन तथा आत्मनिर्भरता का विकास होता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस विकसित होती है। ये आप अपने आप में अनुभव कर सकते हो, आप साइंस के स्टूडेंट हो कि आप में कितना सेल्फ कॉन्फिडेंस है, डिसिप्लिन है और सेल्फ इंडिपेंडेंसी है।
फिर है इसके द्वारा बालकों में सकारात्मक, तार्किक तथा वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है। सकारात्मक यानी पॉजिटिव, तार्किक यानी लॉजिकल, जो हम शुरू से देख रहे हैं कि साइंस के द्वारा लॉजिकल थिंकिंग डेवलप करती है। फिर है वैज्ञानिक दृष्टिकोण यानी साइंटिफिक एटीट्यूड का भी विकास जो है वो साइंस के द्वारा बालकों में देखने को मिलता है। तो इस तरह से हमने देखा कि विज्ञान की प्रकृति क्या है, विज्ञान का नेचर क्या है, और अपनी प्रकृति और अपने नेचर के द्वारा यह विज्ञान पढ़ने वाले बालकों में इन सारे क्षमताओं, इन सारी योग्यताओं को विकसित करता है। आप अपने आप में भी इसको महसूस कर सकते हैं कि आप में कौन से गुण हैं। अब हम देखेंगे विज्ञान के क्षेत्र यानी scope of science. हमारे दैनिक जीवन में, हमारे डेली लाइफ में विज्ञान का बहुत महत्वपूर्ण है। हम ये भी कह सकते हैं कि विज्ञान के बिना हमारा जीवन असंभव है। यह हमारे जीवन को बहुत ही आसान या कहें तो इजी बना देता है, सुगम बना देता है। और हम अपने डेली लाइफ में इसके विभिन्न क्षेत्रों या फिर कहें इसके विभिन्न शाखाओं, ब्रांचेस का प्रयोग करते हैं। जैसे सबसे पहले है कृषि के क्षेत्र में, इन एग्रीकल्चर। हम ये जानते हैं कि भारत जो है वो कृषि प्रधान देश है, आधा से अधिक आबादी जो है वो गाँव में रहती है, खेती करती है। तो कृषि के क्षेत्र में, खेती में अच्छी फसल उगाने के लिए मिट्टी में उर्वरक मिलाए जाते हैं और रासायनिक उर्वरक आप जानते ही हो, sodium nitrate, super phosphate, ammonium sulphate, urea, potash इत्यादि होते हैं। और इनके प्रयोग से पैदावार अधिक होती है और हमारी जो बढ़ती हुई आबादी है उसके खाने के लिए जो भी खाद्यान्न है उसकी आवश्यकता की पूर्ति भी हो पाती है। फिर देखेंगे चिकित्सा एवं स्वास्थ्य के क्षेत्र में, इन मेडिकल एंड हेल्थ। जितने भी वैज्ञानिक उपकरण हैं, इक्विपमेंट्स हैं, यंत्र हैं, दवाइयाँ हैं, एलोपैथी, आयुर्वेद, होम्योपैथिक उपचार के लिए भी जो है विज्ञान का प्रयोग किया जाता है। जो भी एंटीसेप्टिक है, एंटीबायोटिक है, जिनके बिना आज किसी भी रोग से या बीमारी से मुक्ति पाना मुश्किल सा जान पड़ता है, तो इन सारी चीज़ों में भी जो है वह विज्ञान है। फिर आता है औद्योगिक क्षेत्र यानी कि इन इंडस्ट्री। हमारे दैनिक जीवन में प्रयोग आने वाली सारी वस्तुएँ जो हैं वो इन औद्योगिक क्षेत्र से ही प्राप्त होती है, इंडस्ट्री में बनाए जाने वाले प्रोडक्ट्स के ही प्राप्त होती है। दवाइयाँ हो, साबुन हो, डिटर्जेंट हो, मेकअप के सामान हो, कपड़ा हो, कागज़, रबड़, प्लास्टिक, जितनी भी चीज़ें हैं वो इंडस्ट्री में ही बनती है। यानी कि औद्योगिक क्षेत्र में भी विज्ञान जो है हम लोगों को एक सुगम जीवन जीने के लिए सहायता करता है।
फिर है संचार के क्षेत्र में इन कम्युनिकेशन। मनुष्य कभी अकेला नहीं रह सकता, उसे एक दूसरे के साथ, समाज के साथ रहना ज़रूरी होता है, एक दूसरे के साथ बात करना ज़रूरी होता है। टेलीफोन है, मोबाइल है, उपग्रह, satellite, rocket, internet, fax machine, इसके बिना हम आज अपनी कल्पना नहीं कर सकते। आज हम लोग ऑनलाइन टीचिंग की बात करते हैं और बिना इंटरनेट, मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप के बिना हम नहीं कर सकते हैं। यानी कि संचार के क्षेत्र में भी विज्ञान का बहुत महत्व है और विज्ञान इसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। फिर है यातायात के क्षेत्र में इन ट्रांसपोर्ट। विज्ञान में बहुत सारी खोज ऐसी हुई कि हज़ारों किलोमीटर की जो दूरी होती है, डिस्टेंस होती है, उसको हम आज कुछ घंटों में तय कर पाते हैं। यानी कि हमारा जो एयरलाइंस है, हमारी हमारी जो ट्रैवलिंग करने के लिए जो कार है, बस है इत्यादि, इन सब की सहायता से हम एक स्थान से दूसरे स्थान जो हज़ारों किलोमीटर दूर होता है उसको कम से कम समय में हम लोग तय कर पाते हैं। यानी ट्रांसपोर्ट में भी विज्ञान का महत्व है, यानी कि यातायात के क्षेत्र जो है वो विज्ञान के अंतर्गत आते हैं। फिर आता है मनोरंजन के क्षेत्र। मनुष्य को मनोरंजन की भी आवश्यकता होती है, जिसके लिए वो सिनेमा देखता है, फिल्म देखता है, टीवी के द्वारा मनोरंजन होता है, टेप रिकॉर्डर है, कंप्यूटर है, मल्टीमीडिया, इंटरनेट और आजकल बहुत सारे ऐसे साधन हो गए हैं जिससे वह अपना मनोरंजन कर सकता है। तो इस तरह हमने विभिन्न क्षेत्रों को देखा। विज्ञान के क्षेत्र में आगे हम देखेंगे पेट्रोलियम उत्पादों के क्षेत्र में इन प्रोडक्ट ऑफ पेट्रोलियम। हम ये जानते हैं कि ज़मीन या समुद्र के अंदर गहरे तेल के कुएँ पाए जाते हैं और उससे प्राप्त पेट्रोलियम जो है वो रासायनिक विज्ञान यानी कि केमिस्ट्री के ज्ञान के द्वारा विभिन्न उपयोगी उत्पाद जो पेट्रोलियम के साथ साथ में मिलते हैं उसको हम लोग प्राप्त कर पाते हैं। यानी कि हमें पेट्रोलियम यानी कि कच्चा तेल मिल जाता है, लेकिन केमिस्ट्री के ज्ञान का प्रयोग करके हम उसके जो अन्य उपयोगी उत्पाद हैं उसको प्राप्त कर पाते हैं, जैसे मोम, सिंथेटिक रबड़, कोल तार, प्लास्टिक, उर्वरक, किरोसिन इत्यादि। तो इसमें भी विज्ञान बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके बाद है खाद्य के क्षेत्र में इन फूड प्रोडक्ट। हम ये जानते हैं कि दिन प्रतिदिन हमारी जनसंख्या बहुत ही तेज़ी से बढ़ती जा रही है और उस बढ़ती हुई जनसंख्या को खाद्य पदार्थ उपलब्ध कराना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो विभिन्न रासायनिक क्रियाओं के द्वारा दही, मक्खन, पनीर, घी, रिफाइंड तेल इत्यादि का उत्पादन किया जा रहा है और लंबे समय तक उनको कैसे संरक्षित रखा जा सकता है इसके लिए भी बहुत सारी नई विधियों का प्रयोग किया जा रहा है और यह भी विज्ञान के द्वारा ही संभव हो पाया है।
आगे है युद्ध के क्षेत्र में इन वार। युद्ध के क्षेत्र में भी विज्ञान अपनी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जैसे तीव्र विस्फोटक, जहरीली गैसें, परमाणु बम इत्यादि जो बम है, जिसको रसायन तथा भौतिकी के जो वैज्ञानिक हैं, फिजिक्स और केमिस्ट्री के जो साइंटिस्ट हैं, उनके ज्वाइंटली एफर्ट से, उनके संयुक्त प्रयास से ही ये सारी आविष्कार हो पाए हैं और इसका प्रयोग युद्ध के क्षेत्र में भी किया जा रहा है। फिर है अंतरिक्ष के क्षेत्र में इन स्पेस। हम ये जानते हैं कि आज मनुष्य चंद्रमा तथा अन्य ग्रहों तक भी पहुंच पाया है, दूसरे ग्रहों की जानकारी उसे हो पाई है और यह सिर्फ और सिर्फ विज्ञान की देन है। और इसके लिए बहुत सारे फिजिक्स, केमिस्ट्री के जो साइंटिस्ट हैं वो निरंतर प्रयास में हैं कि अधिक से अधिक जानकारी अंतरिक्ष की आज लोगों को मिल पाए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, धन्यवाद।